अधिकारियों और बैपारियों थी बारता के बाद नई गाइडलाइन के तहट आठ जून से बाजार खोले गए आई आख को दिखाते हैं इस ख़बर के जरिये क्या है नई गाइडलाइन और किस तरीके से खोले गए बाजार बैपारियों और प्रसासने काधिकारियों के साथ हुई बैटक में होट स्पोर्ट वा बफर जोन में बन चल रहे बाजार खोलने को लेकर रलनीती बनाई गई जिसमें तैग किया गया था कि 8 जून से निम्ना आदेशित बाजार को क्रम साथ दाहिनी वागवाई पट्टी के सारव प्राता नौ बजे से रात ट्रीयाट बजे तक खोला जाएगा समस्त् बजाजा बजार याद मार्केट भगवान-दयालपत कुमार मंडी आदि बाजार वा स्टेशन रोड पर किशिन तिराय से भामाच ओराये तक वा सहर में अनिबाहरी रोड पर भी सभी बाजार इसी क्रम में ही खुलेगा बाटागली सिल्लेकर रोड बेज पसिस्टेंट तक तांगाड़े सिल्लेकर घंटागर तक संपूल लेन ग बाजार वा घंटागर से लेकर देवी रोड मदार दरवाजे तक सभी दुकाने अगली सूचना तक बंद रहींगी सभी मेडिकल सौब आटा चक्की स्पेलर वा मिठाई की दुकानों पर पट्टी क्रम लागू नहीं होगा वो प्रत दिन अपनी दुकान खोल सकते हैं ऐस दुकाने खोलने का आदेश दिया गया था जिसमें क्रम से एक तो और तीन नमबर दुकानों पर डाले गए थे अब नई गाइडलाइन के अंसार एक दिन में एक पट्टी की दुकाने खोली जाएंगी मनुच कमार्ची दुकान खोली है दियम साथ के आदेश पर आपको तैसी रहत मिल लगी है गर से तो अच्छा है कि वाल बजार पे आई डिकले को चैल पहल होगी वह बतलब दुकंदार ही दगा रहा है कैसी क्या चैल लगी तो उनका आना चाले हो अब कर दो आपको क्या रहात मिली है रहात मिली है कि मोधी का दनवाद देना चाहेंगे और रहात पर बस यह है कि गिराज को बिल्कुल है नहीं अब यह हार फैर फोड़ा सा प्रेश हो जाएंगे मौध जी जे और्ट पूर्ट एरिया में दुकाने खुली है लियम साथ के आदेश पर इसमें आपको कहा रात मिली है यह था मार्केट में खुलगा से दुकाने खुली तुस्ता में लिए पैट कर दो हघाँ वंकरना जो है। अब इसना डरी हुख वाज़ु तो हरुखता गेर नहीं चाहें Pack म.